Narayan Narayan and hi I am Seema and आप सबका Taruna Defence Academy चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है एंड आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और जैसा कि आप सबकी डिमांड के ऊपर हम इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपके जीके जीएस के मिक्स क्वेश्चन लगा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स की जो है कमेंट से कमेंट आते हैं कि मैडम प्लीज़ इंग्लिश में करवाइए, हिंदी में करवाइए, तो इसीलिए हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपकी जो है वो क्वेश्चंस करवा रहे हैं ताकि आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़े। ठीक है, बट उससे पहले आप सब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारी फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स की एक छोटी सी फैमिली कंप्लीट होने वाली है, तो उस फैमिली को कंप्लीट करने में हमारा सपोर्ट कीजिए और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, तो अब हम हमारा क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, In which year did the Kakori conspiracy case take place? Kakori षड्यंत्र मामला किस वर्ष में हुआ था? 1925 में, 1924 में, 1926 में या 1927 में? तो काकोरी षड्यंत्र मामला जो है वो आपका कब हुआ था? तो वो हुआ था आपका 1925 में, अगस्त 9 अगस्त 1925 के अंदर हुआ था। अब देखिए question number second, question number second है आपका, the Taj Mahal is called, uh, called a dream in marble, which monument is called as a dream is stone. Taj Mahal को संगमरमर में स्वप्न कहा जाता है, किस स्मारकों को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? द रंग महल को, द पंच महल को, द रेड फोर्ट को या बहाई मंदिर को? तो जो ताजमहल को संगमरमर में स्वप्न कहा जाता है वो कहा जाता है पंच महल को। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number third, question number third है आपका, the largest source of pollution the world is. विश्व में प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है बताइए? हर्बिसाइड्स एंड एंड शाकनाशी और कीटनाशी, इंसेक्टिसाइड्स, ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट, ऑटोमोबाइल से निकलने वाला धुआं, सेवेज और गार्बेज, कूड़ा और कचरा, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स, औद्योगिक बहिर्स्राव। बताइए प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण क्या है? वो है आपका option number C, sewage and garbage, कूड़ा और कचरा। ठीक है, अब देखिए question number four, question number four है आपका, which of the following was India's interplanetary mission. निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला अंतर्ग्रही अभियान था? बताइए। चंद्रयान मिशन था, मंगलयान मिशन था, आर्यभट्ट मिशन था या फिले मिशन था? तो कौन सा जो है वो इंडिया इंटरप्लानेटरी मिशन था? तो वो था आपका option number B, Mangalyaan mission. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए Question number five, question number five है आपका, the only viceroy to be assassinated in India was. एक एकमात्र वायसराय कौन थे जिनकी भारत में हत्या हुई थी? लॉर्ड हार्डिंग की, लॉर्ड नॉर्थब्रुक की, लॉर्ड एलनबोरो की या लॉर्ड मेयो की? तो कौन कौन थे वो एकमात्र वायसराय? तो वो थे आपके आ, कौन थे? लॉर्ड मेयो, जिनकी 1872 के अंदर क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी 1872 के अंदर लॉर्ड मेयो की। ठीक है, अब देखिए question number six, question number six है आपका, who was the founder of the Theosophical Society? Theosophical Society के संस्थापक कौन थे? जस्टिस रानाडे थे, मैडम ब्लावट्स्की थी, एनी बेसेंट थी या बाल गंगाधर तिलक थे? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी जो है उसके आपके फाउंडर, उसके संस्थापक कौन थे? Madam Blavatsky. Option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Now next question, next question है आपका question number seven, banks earn interest on, bank किस पर ब्याज अर्जित करते हैं? डिपॉजिट पर, लोन पर, डिमांड ड्राफ्ट पर, बिल ऑफ एक्सचेंज पे। ये तो शायद सभी को पता होगा कि बैंक जो है वो किस पे अर्जित करता है। बैंक जो है वो लोन पे, जब बैंक लोन देता है तो उस पे हमें इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number eight, question number eight है आपका, who was the revolutionary leader who ended his days as a Swami of Ramakrishna Mission? किस क्रांतिकारी नेता ने अपने अंतिम समय रामकृष्ण मिशन के स्वामी के रूप में व्यतीत किए? अजीत सिंह, औरबिंदो घोष, जितेंद्र जतीन्द्र नाथ बंदोपाध्याय या हेमचंद्र कानूनगो? बताइए किस क्रांतिकारी नेता ने अपने लास्ट समय में रामकृष्ण मिशन के स्वामी के रूप में व्यतीत किए? तो वो थे आपके Jatindra Nath Bandyopadhyay. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number nine, question number nine है, the red shirts movement was lead by, आंदोलन रेड शर्ट के अगुवा कौन थे? मौलाना आजाद थे, मोहम्मद अली थे, खान अब्दुल गफ्फार खान थे या अशफाक उल्ला खान थे? तो रेड शर्ट मूवमेंट जो है आ, उसको किसने लीड किया था? उसको किया था आपका Khan Abdul Ghaffar Khan. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number ten, question number ten क्या है देखें, ATM is the abbreviated from, ATM किसका संक्षिप्त रूप है? Automatic teller machine, automated teller machine, all time money, automatic tally machine. तो ये शायद सभी स्टूडेंट प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए कि इसका आंसर क्या है, क्योंकि I think ये किसी भी स्टूडेंट का रॉन्ग होने का चांस नहीं है, क्योंकि ये आपके जो डेली यूज में आती है वो चीज़ है automated teller machine. Option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑटोमेटिक मत कर देना, ऑटोमेटेड होगा। अब देखिए question number eleven, question number eleven है आपका the chairman of NITI Aayog. NITI Aayog के अध्यक्ष कौन है बताइए? इंडस्ट्री मिनिस्टर उद्योग मंत्री, प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर वित्त मंत्री, कॉमर्स मिनिस्टर वाणिज्य मंत्री। दो जो ऑलवेज नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो कौन होते हैं आपके? प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, अब देखिए question number twelve, question number twelve है आपका the film Phoolan Devi was directed by. Phoolan Devi जो फिल्म है वो किसके द्वारा डायरेक्ट की गई? फूलन देवी जो है वो राज कपूर के द्वारा, उसके जो डायरेक्टर है, जो निर्देशन है वो राज कपूर हैं, शशि कपूर हैं, शेखर कपूर हैं या अनिल कपूर हैं। तो फूलन देवी जो फिल्म है उनके डायरेक्टर, उनके जो निर्देशक हैं वो कौन है? Option number C Shekhar Kapur. ठीक है, आप देखिए question number thirteen, question number thirteen है आपका who was known as the second founder of the Maratha empire. Maratha साम्राज्य का दूसरा संस्थापक किसे माना जाता है? बालाजी विश्वनाथ को, बालाजी बाजीराव को, बाजीराव फर्स्ट को या माधवराव को? तो मराठा साम्राज्य का जो दूसरा संस्थापक है वो बालाजी विश्वनाथ जो है वो इसके संस्थापक थे। इनकी मृत्यु के बाद कौन बना था? बाजीराव पेशवा। इनकी मृत्यु के बाद कौन बना था? बाजीराव पेशवा। इनका बेटा था ये बाजीराव पेशवा, जो बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु के बाद बाजीराव पेशवा बना था। ठीक है, अब देखिए question number fourteen, question number fourteen क्या है? Mahatma Gandhi concept of Ram Rajya was. Mahatma Gandhi की राम राज्य की संकल्पना क्या थी? ए सेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट, केंद्रीकृत सरकार, ए टोटली ट्रेन स्टेट, पूर्णवादी समाज, ए स्टेटलेस सोसाइटी, राज्यविहीन समाज, power in the hands of religious leaders, सत्ता धार्मिक नेताओं के हाथ में। तो महात्मा गांधी की राम राज्य की जो संकल्पना थी वो थी a stateless society. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number fifteen, question number fifteen है आपका where is the coins minted in India. Bharat में सिक्के कहाँ गढ़े जाते हैं बताइए? दिल्ली, मुंबई, कोलकाता में, दिल्ली, कोलकाता, हैदराबाद में, मुंबई, दिल्ली, बेंगलोर में या मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा में। तो भारत के अंदर जो सिक्के गढ़े जाते हैं जो वो कहाँ पे है आपका? Option number D, Mumbai, Kolkata, Hyderabad और नोएडा में। ठीक है, अब देखो हमारे जीएस के क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन।
The human faeces is yellow in colour due to the presence of a pigment called. किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण मानव के मल का रंग पीला होता है? बताइए। पेप्सिन के कारण, कारण, रेनिन के कारण, एमिलेस के कारण या यूरोबिलिन के कारण। किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण जो है उनका कलर क्या होता है, रंग जो है वो पीला होता है, वो है यूरोबिलिन। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यूरोबिलिन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन है आपका, we are able to walk on earth without sleeping because of, sleeping because of, हम बिना फसले, uh, फिसले पृथ्वी पर चलने में क्यों सक्षम हैं? uh, बताइए। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, घर्षण बल के कारण, संयंता बल के कारण या उपकेंद्री बल के कारण। तो जो हम बिना फिसले पृथ्वी पर चलते हैं ना, वो किस कारण चलते हैं? वो घर्षण बल के कारण चलते हैं, फ्रिक्शनल फोर्स के कारण चलते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें आप गुरुत्वाकर्षण बल मत कर देना, ठीक है, ग्रेविटेशनल मत कर देना। Option number eighteen, majority of the fungal bionts of lichens belong. Lichen के uh, अधिकांश बवाइट किससे संबंधित है? बताइए, बताइए किससे संबंधित है? बेरीडायोमाइसिट्स से, एस्कोमाइसिट्स से या गोमाइसिट्स से या ड्यूटर ड्यूट्रोमाइसिट्स से। बताइए लीचेन के अधिकांश जो बवाइट हैं वो किससे रिलेटेड है? एस्कोमाइसिट्स से। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number nineteen, question number nineteen है which of the following has open vascular system. निम्नलिखित में से किसमें खुला नाड़ी संबंधित तंत्र होता है? कॉकरोच, ह्यूमन, रैट और बर्ड्स। बताइए खुला नाड़ी संबंधित तंत्र होता है वो है आपका कॉकरोच। कौन सा है? Cockroach. Option number A open vascular system. अब देखिए question number twenty, question number twenty है आपका the warm and cold ocean currents are caused by. गर्म और ठंडी समुद्री धाराएँ किसके कारण चलती हैं? प्रिवेलिंग विंड्स के कारण, प्रचलित हवाओं के कारण, अर्थ रोटेशन पृथ्वी के घूर्णन के कारण, variations in density of sea water समुद्री जल के घनत्व में परिवर्तन के कारण या ऑल ऑफ these सभी विकल्प। तो गर्म एवं ठंडी समुद्री धाराएँ जो है वो किसके कारण चलती हैं? वो इन सभी के कारण चलती है। वो प्रिवेलिंग विंड्स के कारण भी, अर्थ रोटेशन के कारण भी, variations in density of sea water. तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए question number twenty one, twenty one number question है आपका, the atomic bomb is based on the principle of, परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है? अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन, अनियंत्रित नाभिकीय विलयन, अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन, नियंत्रित नाभिकीय विखंडन, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन, नियंत्रित नाभिकीय विलयन। तो इसका आंसर होगा आपका अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन, कि परमाणु बम जो है वो अनकंट्रोल्ड न्यूक्लियर फिजन सिद्धांत प्रिंसिपल पे बेस है। ठीक है, अब देखिए question number twenty two, twenty two number question है आपका, butter is colloid formed when, मक्खन कोलाइड कब बनता है? Proteins are dispersed in water, जब प्रोटीन पानी से छितरा जाता है। Water is dispersed in fat, जब पानी में वसा छितरा जाता है। Fat globules are dispersed in water, जब वसा की गुलिकाएं पानी में छितर जाते हैं। Carbohydrates are dissolved in water, जब कार्बोहाइड्रेट पानी में घुल जाता है। तो फैट जब वसा की गुलिकाएं जो है वो पानी में छित छितर जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब देखिए question number twenty three, twenty three number question है आपका, Charcoal can be made at home by burning, charcoal घर में क्या जलाकर बनाया जा सकता है? चारकोल को हम घर में क्या जलाकर बना सकते हैं बताइए? Wood in absence of air, हवा की अनुपस्थिति में लकड़ी को, हवा नहीं हो तो उसमें उस कंडीशन में हम लकड़ी को जला के बना सकते हैं। Coal in absence of air, हवा की अनुपस्थिति में कोयले को जला के। Coal in an inefficient supply of air, हवा की पर्याप्त आपूर्ति न होने पर कोयले को, और wood in an insufficient supply of air, हवा की पर्याप्त आपूर्ति न होने पर लकड़ी को। तो इसका आंसर होगा आपकी हवा की अनुपस्थिति में लकड़ी को, कि जब हवा नहीं हो उस समय लकड़ी को जलाकर जो है वो चारकोल घर में ही बनाया जा सकता है। अब देखिए question number twenty four, twenty four number question है, depletion of ozone layer causes, ozone परत के क्षरण के कारण क्या होता है, होते हैं बताइए। ब्रेस्ट कैंसर, स्तन कैंसर, स्किन कैंसर, त्वचा कैंसर, लंग कैंसर, फेफड़ों का कैंसर या ब्लड कैंसर। तो ओजोन लेयर का डिप्लीशन क्षरण होता है उसके कारण क्या चांसेस होते हैं, उसके कारण ब्लड कैंसर होने के सबसे ज़्यादा चांसेस रहते हैं। अब देखिए question number twenty five, twenty five number question है, smog is a combination of, smog किसका संयोजन है? एयर एंड वाटर वेपर का, हवा और जलवाष्प का, वाटर एंड स्मोक का, पानी और धुएं का, फायर एंड वाटर का, आग और पानी का, स्मोक और फोग, धुआं और कोहरे का।
तो स्मोक जो है वो कॉम्बिनेशन है किसका? स्मोक एंड फोग का, धुआँ और कोहरे का। ठीक है, किसका कॉम्बिनेशन है? कोहरे और धुएँ का। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, आप सबके लिए I think आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। क्वेश्चंस का काफ़ी आपको लास्ट ईयर के एग्ज़ाम्स जो हैं उन्हीं से लिए गए हैं ये आपके जो क्वेश्चंस हैं। तो आप कोई ना कोई एग्ज़ाम में पूछे गए आपके जो आर्मी से रिलेटेड एग्ज़ाम्स हैं उनमें पूछे गए क्वेश्चंस ही हम आपको करवा रहे हैं। तो और यदि आपको इसी तरह के क्वेश्चंस और करने हैं, फ्री मटेरियल आपको चाहिए, तो आप तरुणा पब्लिकेशन का ऐप जो है वो भी डाउनलोड कर दीजिए। तो उस ऐप में आपको इस तरह के काफ़ी जो है वो फ्री मटेरियल मिलेगा आपको, math, reasoning, English, GK, GS सभी के क्वेश्चंस वहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number twenty six, why the earth is having its own atmosphere. पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? विंड्स के कारण, क्लाउड्स के कारण, ग्रेविटी के कारण या रोटेशन ऑफ the earth के कारण। तो जो पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण। अब देखो हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Question number twenty seven, twenty seven number question हमारा क्या है? देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, motor skills are associated with which part of the brain. प्रेरक कौशल मस्तिष्क के कौन से भाग के साथ संबंधित है? Frontal lobe, frontal lobe, parietal lobe, भित्तीय पाली, टेम्पोरल लोब, लौकिक भाग या ओकिपिटल लोब, पश्चक पाल भाग। तो प्रेरक कौशल मस्तिष्क के जो है वो फ्रंटल लोब में ललाट भाग के अंदर से रिलेटेड होता है। अब देखिए question number twenty eight, twenty eight number question है, which enzyme is present in all members of the animal except protozoa. Protozoa के अलावा कौन सा एंजाइम प्राणी जगत के सभी सदस्यों में मौजूद है? बताइए, इंसुलिन, पेप्सिन, रेनिन या एमिलेज। तो प्रोटोजोआ के अलावा कौन सा एंजाइम जो प्राणी जगत के सभी सदस्यों के अंदर मौजूद होता है? वो आपका एमिलेज के अंदर। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty nine, twenty nine number question है आपका, at boiling point of liquids एक तरल पदार्थ के क्वथनांक पर टेम्परेचर इंक्रीजेस, टेम्परेचर बढ़ता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर इंक्रीजेस, वायुमंडलीय दाब बढ़ता है, टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, तापमान नियत रहता है, वेपर प्रेशर डिक्रीजेस, वाष्प दाब घटता है। तो इसका आंसर होगा आपका टेम्परेचर क्या रहता है? Remain constant. Option number C आपका तरल पदार्थ के क्वथनांक पर टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट रहता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी नंबर क्वेश्चन है आपका, a level of atmosphere which is composed partly of electrons and positive ions is called. वातावरण का वह स्तर जो इलेक्ट्रॉन्स और धनात्मक आयन के कुछ अंशों के मिश्रण से बना है क्या कहलाता है? ट्रोपोस्फियर, आयनोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फियर या मेसोस्फीयर क्या कहलाता है? तो वो जो है वो आपका क्या कहलाता है? आयनोस्फीयर। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि वातावरण का जो स्तर इलेक्ट्रॉन और धनात्मक जो आ, उनके आयन जो है उनको मिश्रण करता है तो उसको क्या बोलते हैं? आयनोस्फीयर। ठीक है, अब देखिए question number thirty one, thirty one है आपका, lacrimal glands are situated in. अश्रु ग्रंथि कहाँ स्थित है? पाम्स में, हथेलियों में, ब्यूकल कैविटी मुख गुहिका में, आई ऑर्बिट नेत्र गुहा में या स्टोमक पेट में। तो आपकी अश्रु ग्रंथि जो है वो आपकी आई ऑर्बिट में नेत्र गुहा के अंदर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty two, thirty two number question है, the most extensive use of molasses after fermentation is for producing. किण्वन के पश्चात सबसे व्यापक रूप में मोलासे का प्रयोग निम्नलिखित में से क्या तैयार करने के लिए किया जाता है? मेथेनॉल, शुगर, एथेनॉल या शुगर केन। तो इसका आंसर होगा आपका एथेनॉल। मोलासे का प्रयोग क्या तैयार करने के लिए किया जाता है? वो किया जाता है आपका एथेनॉल तैयार करने के लिए किया जाता है। अब देखिए question number thirty three, thirty three number question है, which one of the following is an insulator. निम्नलिखित में से क्या विद्युत रोधी है? इंसुलेटर जो है वो क्या है? कॉपर है, तांबा, वुड लकड़ी है, मरकरी पारद है, या फिर एल्यूमिनियम है, बताइए क्या है? तो विद्युत रोधी इनमें से क्या है? वुड लकड़ी है, इंसुलेटर। ठीक है, अब देखिए question number thirty four, thirty four number question है, bubbles of air rise up through liquids due to. किस कारण से वायु के बुलबुले तरल पदार्थ में उठते हैं? सरफेस टेंशन एंड एडहेरेंस, पृष्ठ तनाव और आसंजन के कारण, विस्को, विस्कोसिटी एंड ब्यूनेंसी, संयमता और उत्प्लावनता के कारण, air current over the liquid and buoyancy, तरल पदार्थ पर वायु प्रवाह और उत्प्लावन के कारण, अपथ्रस्ट एंड सरफेस टेंशन के कारण, उत्प्रे-, उत्क्षेप और पृष्ठ तनाव के कारण। तो वायु के बुलबुले तरल पदार्थ में उठते हैं क्योंकि विस्कोसिटी एंड ब्यूनेंसी, सयनता और उत्प्लावनता के कारण। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty five, thirty five number question है आपका, जियोलाइट is, zeolite क्या है? Hydrate ferric oxide, hydrate sodium aluminium silicate, sodium hexametaphosphate या सोडियम टेट्राबोरेट क्या है? तो जियोलाइट जो है वो है आपका option number B, hydrate sodium aluminium silicate. ठीक है, अब देखिए question number thirty six, thirty six number question जो है, इसके ऑप्शंस काफ़ी पहले क्वेश्चन इसको काफ़ी शॉर्ट करना पड़ेगा। देखो, the boiling point of liquid vary as, किस कारण से तरल पदार्थ के क्वथनांक में भिन्नता होती है? बताइए। प्रेशर वेरीज दाब में भिन्नता के कारण, टेम्परेचर वेरीज तापमान में भिन्नता के कारण, वॉल्यूम वेरीज आयतन में भिन्नता के कारण या डेंसिटी वेरीज घनत्व में भिन्नता के कारण। तो boiling point of liquid vary जो है वो किस कारण से होता है? वो प्रेशर वेरीज दाब में भिन्नता के कारण। ठीक है, जैसे कि आपकी सबकी डिमांड पे हिंदी और इंग्लिश हम दोनों में आपके जो है वो जीके जीएस के मिक्स क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं ताकि आपको किसी तरह की प्रॉब्लम फेस नहीं करने पड़े, आपको हिंदी में भी समझ आ जाए और इंग्लिश में भी समझ आ जाए। ठीक है, तो उससे पहले आप भी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारी फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर की एक छोटी सी फैमिली कंप्लीट होने वाली है, तो उस फैमिली को कंप्लीट करने में हमारा सपोर्ट कीजिए। हम चाहते हैं न्यू ईयर से पहले हमारी फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएं, तो उसके लिए जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ठीक है, तो आपको क्वेश्चंस बहुत ही इंटरेस्टिंग मिलने वाले हैं, तो अभी आप सब नोटबुक लेके बैठ जाइए अपने क्वेश्चंस को करने के लिए और देखिए आप कहाँ स्टैंड करते हैं। तो अभी देखो हम हमारा क्वेश्चंस जो है वो स्टार्ट करते हैं जीके का। Epigraphy is the study of which of the following. पुरालेख, पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? कोइंस का, इंस्क्रिप्शंस का, <clears throat> टेम्पल्स का या बर्ड्स का? तो पुरालेख शास्त्र जो है वो किसका अध्ययन है? वो है आपका इंस्क्रिप्शंस का, शिलालेख का। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number second, question number second है आपका, which is the highest gallantry award in India. Bharat में सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? सबसे बड़ा, सबसे जो ज़्यादा जो वीरता पुरस्कार माना जाता है भारत के अंदर वो कौन सा है बताइए? वीर चक्र, परम विशिष्ट सेवा मेडल, परम विशिष्ट सेवा पदक, कीर्ति चक्र, परम वीर चक्र, बताइए कौन सा है? तो इसका आंसर होगा आपका परमवीर चक्र। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए question number third, question number third है आपका, from the following who was the first women speaker of Lok Sabha. निम्नलिखित में से लोकसभा की प्रथम महिला का नाम बताइए। तो लोकसभा की प्रथम महिला का नाम बताइए सुषमा स्वराज, मार्गरेट अल्वा, मीरा कुमार, सरोजनी नायडू। तो लोकसभा की जो फर्स्ट जो स्पीकर थी वो आ, कौन थी आपकी? Option number C Meira Kumar. जो ये मीरा कुमार थी वो पंद्रहवीं जो लोकसभा थी उसमें जो है ये स्पीकर थी और 2009 टू 2014 इनका कार्यकाल था। ठीक है, अब देखिए question number four, question number four है where is the Great Barrier Reef located. Great Barrier जो रीफ है वो कहाँ पे स्थित है? पैसिफिक ओशियन में, प्रशांत महासागर में, इंडियन ओशियन में, हिंद महासागर में, अटलांटिक ओशियन, अटलांटिक महासागर में, आर्कटिक ओशियन, आर्कटिक महासागर में। तो ग्रेट बैरियर रीफ जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर ए पैसिफिक महासागर में। ये जो पैसिफिक प्रशांत महासागर है वो कोरल कोरल रीफ ऑस्ट्रेलिया के जो क्वींसलैंड द्वीप है उसके पास थर्टी टू हंड्रेड किलोमीटर चौड़े क्षेत्र में फैला हुआ है। ठीक है, तो वहां पे ये स्थित है पैसिफिक ओशियन। अब देखिए question number five, question number five है आपका सिल्क वॉर्म्स फीड ऑन, रेशम के कीड़े किन पर पलते हैं बताइए? बेसिल लीव्स पे, तुलसी के पत्ते पे, करी लीव्स पे, आ, करी के पत्ते पे, रोज लीव्स पे, गुलाब के पत्ते पे, मलबरी लीव्स, मलबरी के पत्ते पे। तो सिल्क जो वॉर्म्स हैं, रेशम के कीड़े हैं, वो कहाँ पे बनते हैं? वो जो है वो पलते हैं आपके मलबरी लीव्स, मलबरी के पत्तों पे। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मलबरी लीव्स। अब देखिए question number six, question number six है आपका disguised unemployment in India is mainly related to. Bharat में छुपी बेरोजगारी मुख्य रूप से किस क्षेत्र में है? तो भारत में जो बेरोजगारी, जो छुपी हुई बेरोजगारी है वो मेनली एग्रीकल्चर सेक्टर, कृषि क्षेत्र, रूरल एरिया, ग्रामीण क्षेत्र, फैक्ट्री सेक्टर, फैक्ट्री क्षेत्र या अर्बन एरिया, शहरी क्षेत्र। तो भारत में छुपी हुई बेरोजगारी सबसे पहले किसके है? सबसे पहले आपके कृषि के क्षेत्र में है, एग्रीकल्चरल एरिया के अंदर है। उसके बाद जो है आपके जो है वो ग्रामीण क्षेत्र के अंदर आती है। तो सबसे ज़्यादा हो जाएगा आपका एग्रीकल्चरल, उसके बाद हो जाएगा आपका ग्रामीण क्षेत्र। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको थोड़ा सा स्मॉल कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका which of following is not guaranteed by Indian constitution. निम्नलिखित में से भारतीय संविधान गारंटी नहीं देता है। राइट टू इक्विटी, समता का हक, राइट ऑफ रिलीजियस फ्रीडम, धार्मिक आज़ादी, right to constitutional remedies, right to free education for all. तो इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो गारंटी किसकी नहीं देता है? तो उसके अंदर जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर बाकी ये सब चीज़ें लिखी हुई है, लेकिन right to free education of for all जो है ये वाला संविधान जो है वो आपके नहीं लिखा हुआ। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number eight, question number eight है आपका, देखिए Punjab has a large number of, uh, inundation canals drawing water from. Punjab में बड़ी संख्या में अप्लावन नहर है, इनमें जल कहाँ से आता है बताइए? झेलम नदी से आता है, चिनाब नदी से आता है, ब्यास नदी से आता है या सतलुज नदी से आता है? तो पंजाब में बड़ी संख्या में अपलावन नहर है, इसके अंदर जो जल है वो आपका सतलुज नदी से आता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number nine, question number nine है आपका, the book entitled playing it my way has been authored by. Playing it my way पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। Sachin Tendulkar, V V S Laxman, Sourav Ganguly या चेतन चौहान। तो जो प्लेइंग इट माई वे जो पुस्तक है वो प्लेइंग इट माई वे पुस्तक जो है उसके उस जो है प्लेइंग इट माई वे पुस्तक इसको किसने लिखा था? इसका जो सचिन तेंदुलकर है उनकी आत्मकथा है ये। क्या है? सचिन तेंदुलकर के बारे में लिखा है, इसमें उनकी बायोग्राफी है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए ही हमें दे रखा है तो हम ए इसको आ, कर देंगे, ठीक है। इनको जो है वो सही तरीके से जो है वो लिखने का काम जो है वो किसने किया था? बोरिया मजूमदार ने, ठीक है, बोरिया मजूमदार ने। सचिन तेंदुलकर जो है उनकी आत्मकथा है और इसको जो सही शब्दों में लिखने का काम बोरिया मजूमदार ने किया था। अब देखिए question number ten, question number ten है आपका, which of following is an example of cartel. Cartel का एग्जाम्पल क्या है? ओपेक, पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, ठीक है, organisation of petroleum, I M F, W T O, international monetary fund, W T O, world trade organisation, U N O, संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है। तो इसका आंसर जो है आ, कौन सा जो उत्पादक संघ कार्टेल का एग्जाम्पल है वो है आपका ओपेक, ठीक है, ओपेक।
अब देखिए next question number eleven, question number eleven है आपका, अपशिष्ट जल, sludge water is water waste release from kitchen, रसोई से निकालने वाला अपशिष्ट जल, waste water release from toilet, शौचघर से निकालने वाला अपशिष्ट जल, waste water release from factories, कारखानों से निकालने वाला अपशिष्ट जल, waste water release from hospital, अस्पतालों से निकालने वाला अपशिष्ट जल। तो स्लेज वाटर जो है वो आपका हाउस होल्ड, जो किचन में जो सिंक्स, शावर्स जो हैं, बाथ्स, उनसे निकलने वाला जो वाटर है वो होता है, ना कि टॉयलेट से या फैक्ट्री से उनसे निकलने वाला। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twelve, question number twelve है आपका, who was the first women chief minister of Uttar Pradesh? Uttar Pradesh की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? एनी बेसेंट थी, मायावती थी, विजयलक्ष्मी थी या सुचेता कृपलानी थी? तो आपकी जो उत्तर प्रदेश की जो फर्स्ट वुमेन महिला मुख्यमंत्री थी वो थी आपके option number D Sucheta Kripalani, जो कि 2 अक्टूबर उन्नीस को अपॉइंट की गई थी, चुनी गई थी। अब देखिए question number thirteen, thirteen number question आपका क्या है? देखिए Chalukya temple, Jain temples at Dilwara are situated in, Dilwara के चालुक्य मंदिर कहाँ स्थित है बताइए? मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में या हरियाणा में? ये क्वेश्चन शायद सभी को पता होगा। ये राजस्थान के माउंट आबू के अंदर चालुक्य मंदिर, जैन मंदिर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question number fourteen, question number fourteen है आपका, among the following states bracket has the lower birth rate in India. Bharat में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में जन्म दर न्यूनतम है? तो जन्म दर रेट जो है वो न्यूनतम किसमें है? केरला में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में या वेस्ट बंगाल में? कहाँ पे जो है वो बर्थ रेट सबसे कम है? तो वो है आपकी केरला के अंदर। केरला के अंदर बर्थ रेट भी सबसे कम है और एजुकेटेड पर्सन्स जो है उनकी संख्या, जो उनकी रेट है वो भी केरला के अंदर सबसे ज़्यादा है। ठीक है, अब देखिए question number fifteen, question number fifteen है the secretariat of SAARC is set up at, SAARC का सचिवालय कहाँ स्थित है? वॉशिंगटन में, काठमांडू में, हेग में, नई दिल्ली में। तो जो सार्क सेक्रेटेरिएट है आपका सचिवालय है, उसका उसका सचिवालय जो है वो आपका काठमांडू के अंदर है, जो कि नेपाल में है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, काठमांडू नेपाल। अब देखिए question number sixteen, question number sixteen है आपका, the outmost range of Himalayas is called, Himalaya की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है?
काली, शिवालिक, देहरादून या कुमायूं। तो हिमालय की सबसे बाहरी जो पर्वत श्रेणी है वो है आपकी शिवालिक। कौन सी है? शिवालिक। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, शिवालिक। अब देखिए आपके जीएस के क्वेश्चंस आएंगे, तो हम जीएस के क्वेश्चंस हमारे स्टार्ट करते हैं। Gives hardness to stainless steel, निम्नलिखित में से किससे स्टेनलेस स्टील में कठोरता आती है? जिंक से, लेड, सीसा से, कार्बन से या टिन से? तो give hardness to stainless steel, stainless steel जो है उसमें कठोरता आती है, बताइए तो किससे आती है? कार्बन से। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कार्बन। अब देखिए next question number eighteen, question number eighteen है आपका, Which of the following is responsible for transport of food and other substances in plant? निम्नलिखित में से किससे पौधों में खाद्य पदार्थ और अन्य तत्वों का वहन होता है? जाइलम में, फ्लोएम, पोषवाह से, क्लोरोप्लास्ट से या इनमें से कोई नहीं। तो पौधों के अंदर जो खाद्य पदार्थ और अन्य तत्वों का वहन होता है वो है आपका फ्लोएम। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number nineteen, question number nineteen है आपका, the washing machine works on the principle of, कपड़े धोने की मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? डायलिसिस अपोहन पे, डिफ्यूजन विसरण पे, रिवर्स ओस्मोसिस उत्क्रम परासरण पे, सेंट्री सेंट्रीफ्यूगेशन पे, अपकेंद्रीकरण पे। तो आ, कपड़े धोने की जो मशीन है वो आपका अपकेंद्रीकरण पे कार्य करती है, सेंट्रीफ्यूगेशन। ठीक है, अब देखिए question number twenty, question number twenty है आपका, which lobe of human brain is associated with hearing? मानव मस्तिष्क की कौन सी पाली श्रवण से संबंधित है? फ्रंटल लोब, अग्र ललाट पाली, पेरी पेरिएटल लोब, भित्तीय पाली, टेम्पोरल लोब, शंख पाली, ऑक्सीपिटल लोब, अनुख पाल पाली। तो मानव मस्तिष्क की कौन सी पाली श्रवण से, जो ध्वनि है उससे रिलेटेड है? तो वो है आपकी temporal lobe. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए question number twenty one, question number twenty one हमारा क्या है?
Which of the following is not suitable in water? Water के लिए सुटेबल नहीं होती है। निम्नलिखित में से क्या जल में घुलनशील नहीं है? Lead sulphate, zinc sulphate, potassium sulphate या सोडियम सल्फेट। जल में घुलनशील कौन सा नहीं है? तो जल के अंदर लेड सल्फेट जो है वो आपका घुलनशील नहीं है। ठीक है, बाकी एक सारे जो है वो जल में घुलनशील होते हैं। अब देखिए, activated charcoal is used to remove colouring matter from pure substances by. निम्नलिखित में से किसके द्वारा सक्रिय काठ कोयला का प्रयोग करते हुए शुद्ध तत्वों में से रंजक पदार्थों को दूर किया जाता है? ब्लीचिंग, विरंजन, ऑक्सीडेशन, उपचयन, एब्जॉर्प्शन, अधिशोषण, रिडक्शन, न्यूनीकरण। तो इसका आंसर होगा आपका option number C, adsorption. Option number C अधिशोषण। ठीक है, अब देखिए question number twenty three. Question number twenty three है आपका, Chernobyl disaster is the result of pollution by. Chernobyl महाविपदा किसके प्रदूषण का परिणाम है? ऑयल स्पिल, तेल छितराव का, एसिड रेन, अम्ल वर्षा का, कार्बन डाइऑक्साइड का या radio active waste, radio active अपशिष्ट का। तो चार्नोबिल महाविपदा जो है वो किसका प्रदूषण का वो अधिकार है, वो है अब परिणाम है रेडियो एक्टिव वेस्ट। ठीक है, अब देखिए question number twenty four, twenty four number question है, which of following caused radioactive pollution along the coast of Kerala. Kerala तट पर रेडियो एक्टिव प्रदूषण निम्नलिखित में से किस कारण से हुआ? प्लूटोनियम, जिंक, थोरियम और रेडियम। तो इसका आंसर होगा आपका थोरियम के कारण हुआ। ठीक है, अब देखिए question number twenty five, twenty five number question है आपका, in mammals an important role of excretion is played by. स्तनधारियों में उत्सर्जन का एक महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित में से कौन सा अवयव करता है? Large large intestine, kidney, lungs, फेफड़े या लीवर, कौन करता है? तो इसका आंसर होगा आपका किडनी। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा किडनी। अब देखिए question number twenty six, twenty six number question है, the most pure from the carbon among the options is. निम्नलिखित विकल्पों में से कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? एंथ्रासाइट, लैम्प ब्लैक, काजल, ग्रेफाइट या वुड चारकोल, लकड़ी का कोयला। तो विकल्पों में से कार्बन का सबसे शुद्ध रूप क्या है? वो है आपका एंथ्रासाइट। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंथ्रासाइट। अब देखिए question number twenty seven, twenty seven number question है आपका, the sexual The sexual reproductive organs of Aspergillus are, Aspergillus के लैंगिक जनन अंग कौन से हैं बताइए? स्पर्मेशियम और अंड, अंडाधानी, पुदानी और अंडदानी, स्पर्मेशियम और एस्कोदानी या पुदानी और एस्कोदानी। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, पुदानी और एस्कोदानी। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 28, इसको थोड़ा सा स्मॉल करना पड़ेगा क्योंकि इसके आंसर्स काफी बड़े हैं। तो देखिए, star twinkle but planet do not twinkles, star चमकते हैं किंतु ग्रह नहीं चमकते, क्यों? They emit light of a constant intensity, वे स्थिर प्रबलता का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं। They distance from the earth does not change with time, उनकी पृथ्वी से दूरी समय के साथ परिवर्तित नहीं होती। They are very far away from the earth resulting in intensity of light, वे पृथ्वी से अत्यधिक दूरी पर हैं और परिणाम स्वरूप प्रकाश की प्रबलता में कमी होती है। और ऑप्शन नंबर 4 है आपका, they are nearer to the earth and hence we receive a greater amount of light and therefore minor variations in, in, uh, intensity are not noticeable. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, क्योंकि देखिए जो प्लैनेट है वो पृथ्वी के बहुत करीब होता है और उनसे अधिक प्रकाश मिलता है और प्रबलता में यदि छोटे मोटे परिवर्तन होते हैं तो वो उसमें विजिबल नहीं होते। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 29, 29 नंबर क्वेश्चन है आपका, which of the following is not true about x-ray. X-ray से रिलेटेड विकल्पों में कौन सा विकल्प सही नहीं है? Have low penetration power, इसमें कम भेदन क्षमता होती है। Travel with the speed of light, यह प्रकाश की गति से चलती है। कैन बी रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड, यह परावर्तित या अपवर्तित दोनों हो सकती है। Can affect photographic planet, photography की प्लेट को प्रभावित कर सकती है। तो इसका आंसर होगा आपका option number A, have low penetrating power, इसमें कम भेदन क्षमता होती है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30 है आपका, what is the product form when sodium bicarbonate is heated strongly. जब सोडियम कार्बोनेट बाइकार्बोनेट को अत्यधिक गर्म किया जाता है तो क्या उत्पाद बनता है बताइए? Sodium carbonate, sodium hydroxide, sodium peroxide और सोडियम मोनोऑक्साइड, क्या बनता है? तो उस समय आपका सोडियम कार्बोनेट बनता है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए next question, question number 31, 31 number question है, what is the name of device use to convert alternative current into direct current. प्रत्यावर्ती धारा एसी को दिष्ट धारा डीसी में बदलने के लिए किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? एसी को डीसी में।
एमी एमीमीटर को, गैल्वेनोमीटर को, रेक्टिफायर को या ट्रांसफॉर्मर को, किसका यूज़ किया जाता है? तो उस समय रेक्टिफायर का यूज़ किया जाता है एसी को डीसी में चेंज करने के लिए। अब देखिए question number thirty two, thirty two number question है आपका, why does ice covered in sawdust not melt quickly? बुरादे से ढकी हुई बर्फ जल्दी से क्यों नहीं पिघलती? Sawdust does not allow the air to touch the ice. बुरादा हवा को बर्फ तक नहीं जाने देता। The water is absorbed by sawdust. बुरादा पानी को सोख लेता है। Sawdust is a bad conductor of heat. बुरादा उष्मा का कुचालक है। Sawdust is good conductor of heat. बुरादा उष्मा का सुचालक है। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी कि sawdust is a bad conductor of heat. अब देखिए question number thirty three, thirty three number question है, which layer of earth's atmosphere contains the ozone layer? पृथ्वी के वायुमंडल की किस परत में ओजोन की परत होती है? ट्रोपोस्फियर, क्षोभ मंडल, मेसोस्फीयर, मध्य मंडल, ओनोस्फीयर, आयन मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल। तो कौन सा होगा इसका आंसर? कौन सी ओजोन परत होती है? तो इसका आंसर होगा आपका स्ट्रेटोस्फीयर, ऑप्शन नंबर डी, समताप मंडल। अब देखिए question number thirty four, thirty four number question है, why is carbon monoxide a pollutant? Carbon monoxide प्रदूषक क्यों है? रिएक्ट्स विद हेमोग्लोबिन या हेमोग्लोबिन के साथ अभिक्रिया करता है, मेक्स नर्वस सिस्टम इनएक्टिव या तंत्रिका तंत्र को निष्क्रिय बना देता है, इट रिएक्ट विद ऑक्सीजन या ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है, इन इनहेबिटेट्स या ग्लाइकोसिस या ग्लाइकोसिस को रोकता है। तो ये क्या करता है? ये रिएक्ट विद हीमोग्लोबिन या हीमोग्लोबिन के साथ अभिक्रिया करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty five, what is the phenomenon which establish the transverse nature of light? जिस प्रघटना ने प्रकाश के अनुप्रस्थ स्वरूप को स्थापित किया वह प्रघटना क्या है? रिफ्लेक्शन, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन या पोलराइजेशन। तो वो जो प्रोसेस है वो क्या कहलाती है आपकी? पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण। ठीक है, तो देखिए आज का last question, question number thirty six, what is contained in chlorophyll? Chlorophyll में क्या होता है? सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीज या मैग्नीशियम। तो आपका क्लोरोफिल जो है वो क्या कंटेंट करता है? मैग्नीशियम। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आज की क्लास आपकी फिनिश करते हैं। आ, कल फिर मिलेंगे नए क्वेश्चंस के साथ। Okay, bye.